नमस्कार बच्चों, आज हम कक्षा आठ के लिए अष्टमः पाठ, आठवां पाठ पढ़ने जा रहे हैं, जिसका नाम है क्रोधेन कार्यम न सिद्ध्यति। क्रोध करने से कार्य सिद्ध नहीं होते हैं, अर्थात गुस्सा करने से, क्रोध करने से हमारा कोई भी कार्य पूरा नहीं होता है। शुरू करते हैं पाठ को। महात्मा विठोबा एकस्मात् नगरात् बहिः कुटीरं निर्माय वसति स्म। महात्मा विठोबा एकस्मात् नगरात् बहिः, एक नगर के बाहर, बहि मीन्स बाहर, कुटीरम अर्थात झोंपड़ी, निर्माय अर्थात बनाकर वसति सम रहते थे। महात्मा विठोबा एकस्मात् नगरात् बहिः, महात्मा विठोबा एक नगर के बाहर, कुटीरम निर्माय कुटिया अर्थात झोंपड़ी बनाकर वसति सम रहते थे। अनेके भक्ताः तस्य दर्शनाय आगत्य तं स्वगृहम् आगन्तुम् आमन्त्रयन्ति स्म। अनेके भक्ताः, अनेक भक्त, तस्य दर्शनाय आगत्य उनके दर्शन के लिए, आगत्य मीन्स आकर, तम स्वगृहम उन्हें अपने घर में, आगंतुम आने के लिए, आमंत्रयन्ति सम आमंत्रित करते थे। अनेक भक्त उनके दर्शन के लिए आकर उन्हें अपने घर में आने के लिए आमंत्रित करते थे। एकदा एकः दर्शनार्थी नागरिकः रात्रिभोजाय तं महात्मानं प्रार्थयत्। एकदा एक बार, एकः दर्शनार्थी नागरिकः एक दर्शन करने वाला नागरिक, रात्रि भोजाय रात के खाने के लिए, रात्रि अर्थात रात, भोज मतलब खाना, रात के खाने के लिए तम महात्मानम उस महात्मा को प्रार्थयत प्रार्थना की। एकदा एकः दर्शनार्थी नागरिकः एक बार एक दर्शन के लिए आए नागरिक ने रात्रि भोजाय तम महात्मानं प्रार्थयत, रात के खाने के लिए उस महात्मा से प्रार्थना की। महात्मा विठोबा तस्य निवेदनम स्वीकृतवान। महात्मा विठोबा ने तस्य उसके निवेदनम निवेदन को स्वीकृतवान स्वीकार कर लिया। महात्मा विठोबा ने उसके निवेदन को स्वीकार कर लिया। सः यदा भोजनाय तस्य जनस्य गृहम् अगच्छत्। सः वह यदा जब भोजनाय भोजन के लिए तस्य जनस्य उस व्यक्ति के गृहम अगच्छत घर गए।
जब वह वह जब भोजन करने के लिए उस व्यक्ति के घर गए, सः कपाटम आवृत्य कुत्रचित् गतः आसीत्। सः मीन्स वह कपाटम अर्थात दरवाजे, आवृत्य बंद करके कुत्रचित कहीं पर गतः गया आसीत था। सः कपाटम आवृत्य वह दरवाजे बंद करके कुत्रचित गतः आसीत कहीं पर गया था। महात्मा विठोबा भोजनम विना एव कुटीरम प्रत्यागच्छत्। महात्मा विठोबा भोजनम विना, भोजन के बिना ही, यानी भोजन किए बिना ही कुटीरम प्रत्यागच्छत कुटिया में लौट आए। रात्रौ च बुभुक्षितः एव अतिष्ठत्। रात्रौ च और रात्रि में, और रात में बुभुक्षितः मीन्स भूखे, एव ही अतिष्ठत रहे, और रात्रि में भूखे ही रहे। किंचित कालात् अनन्तरं सः एव नागरिकः महात्मानं पुनः भोजनाय निमंत्रितवान्। किंचित कालात् यानी कुछ कालात् समय के बाद, किंचित कालात् यानी कुछ समय अनंतरम के बाद, सह वह एव ही नागरिक महात्मानां पुनः पुनः मीन्स फिर से भोजनाय निमंत्रितवान, भोजन के लिए निमंत्रित किया। तो किंचित कालात् अनंतरम कुछ समय के बाद, कुछ समय के बाद सह एव नागरिकः, उस नागरिक ने ही, उस नागरिक ने ही महात्मानं पुनः महात्मा को फिर से भोजनाय निमंत्रितवान, भोजन के लिए निमंत्रित किया। कुछ समय के बाद उस ही नागरिक ने महात्मा को फिर से भोजन के लिए निमंत्रित किया। महात्मा यथा समयं तस्य गृहं गतवान्, परन्तु स नागरिकः गृहे कस्मिंश्चित् कार्ये संलग्नः आसीत्। महात्मा यथा समयं, यथा समय मतलब ठीक समय पर, तस्य उसके गृहं घर गतवान गए, परंतु स नागरिकः गृहे कस्मिंश्चित् यानी किसी कार्य का में संलग्न है, लीन आसीत था। महात्मा यथा समयं तस्य गृहं गतवान्, महात्मा ठीक समय पर उसके घर गए, परंतु स नागरिकः लेकिन वह नागरिक गृहे घर में कस्मिंश्चित् कार्ये किसी कार्य में संलग्न आसीत लीन था, मतलब किसी कार्य में वो लगा हुआ था।
अतिथे आगमनस्य सूचनां प्राप्य अपि सः बहिः न आगतः। अतिथे यानी अतिथि की, अतिथि यानी मेहमान की, आगमनस्य आगमन की यानी आने की सूचना प्राप्य सूचना पाकर अपि भी सः वह बहि बाहर न आगतः नहीं आया। अतिथे आगमनस्य सूचनां प्राप्य मेहमान के आने की सूचना पाकर भी सः बहिः न आगतः वह बाहर नहीं आया। मेहमान के आने की सूचना पाकर भी वह बाहर नहीं आया। किंचित कालं प्रतीक्षां कृत्वा महात्मा स्वकुटीरम् अगच्छत्। किंचित कालम कुछ समय प्रतीक्षां कृत्वा प्रतीक्षा करके इंतजार करके महात्मा स्वकुटीरम आगच्छत्, महात्मा अपनी कुटिया में आ गए। किंचित कालम प्रतीक्षां कृत्वा महात्मा स्वकुटीरम आगच्छत्, कुछ समय प्रतीक्षा करके महात्मा अपनी कुटिया में आ गए। सः पुनः रात्रौ बुभुक्षितः अतिष्ठत्। वह पुनः फिर से रात्रौ रात में बुभुक्षिता भूखे अतिष्ठत रहे। वह फिर से रात में भूखे रहे। मासांतरम एकवारं पुनः सः एव पुरुषः महात्मानं गृहम् आगन्तुम् अकथयत्। मासांतरम यानी मास प्लस अनंतरम, मास अर्थात महीना, अनंतरम के बाद, एक वारम पुनः एक बार फिर से, सह एव पुरुषः वह पुरुष ही महात्मानां गृहम् आगन्तुम् अकथयत्, महात्मा को घर आने के लिए कहा। मासांतरम एक महीने के बाद, एक वारम पुनः एक बार फिर से, सह एव पुरुषः महात्मानं गृहम् आगन्तुम् अकथयत्, उस पुरुष ने ही महात्मा को घर आने के लिए कहा। एक महीने के बाद एक बार फिर से उस पुरुष ने ही महात्मा को घर आने के लिए कहा। महात्मा सहज रूपेण तस्य निमंत्रणं स्वीकृतवान्। महात्मा ने सहज रूपेण सरलता से बड़ी आसानी से तस्य निमंत्रणम उसके निमंत्रण को स्वीकृतवान स्वीकार कर लिया। महात्मा सहज रूपेण तस्य निमंत्रणं स्वीकृतवान, महात्मा ने बड़ी आसानी से उसके निमंत्रण को स्वीकार कर लिया। एतत् दृष्ट्वा सः पुरुषः महात्मनः चरणयोः अपतत्, अश्रूणि प्रवहमाणः च न्यवेदयत् महात्मन्, मया द्विवारं भवतः अपमानः कृतः, परं भवान् किमपि न अकथयत्।
एतत् दृष्ट्वा सः पुरुषः महात्मनः चरणयोः अपतत्। अपतत् मीन्स गिर गया। एतत् ऐसा दृष्ट्वा देखकर, ऐसा देखकर सः पुरुषः वह पुरुष महात्मनः चरणयोः महात्मा के चरणों में, महात्मा के पैरों में अपतत गिर गया। ऐसा देखकर वह पुरुष महात्मा के पैरों में गिर गया। अश्रुणी प्रवहमाणः च न्यवेद्यत। अश्रुणी मतलब आँसू, प्रवहमाणः बहाते हुए, आँसू और आँसू बहाते हुए निवेदन किया। महात्मनः महात्मन हे महात्मा, मया द्विवारं भवतः अपमानः कृतः। मैंने द्विवारं दो बार भवतः आपका अपमानः अपमान अर्थात बेइज्जती कृतः किया। महात्मा मैंने आपका दो बार अपमान किया। परम भवान किमपि न अकथयत। लेकिन परम लेकिन भवान आपने किमपि कुछ भी न अकथयत नहीं कहा, लेकिन आपने कुछ भी नहीं कहा। ऐसा देखकर वह पुरुष महात्मा के चरणों में गिर गया और आँसू बहाते हुए निवेदन किया, महात्मा मैंने दो बार आपका अपमान किया, लेकिन आपने कुछ भी नहीं कहा। पुनः मम निवेदनम स्वीकृतवान। फिर से मेरा निवेदन स्वीकार कर लिया। फिर से मेरा निवेदन स्वीकार कर लिया। मया अपराधः कृतः, मैंने अपराध किया है। मया अपराधः कृतः, मैंने अपराध किया है। कृपया माम दंडयतु, कृपया मुझे दंडित कीजिए, कृपया मुझे दंड दीजिए। महात्मा विठोबा शांत भावेन अवदत्। महात्मा विठोबा शांत भाव से बोले। महात्मा विठोबा शांत भावेन अवदत्। महात्मा विठोबा शांत भाव से बोले, क्रोधेन कार्यम न सिद्ध्यति, क्रोध से कार्य पूरे नहीं होते हैं। क्रोध करने से कार्य पूरे नहीं होते हैं। त्वया अपराधः अनुभूतः एतत् एव पर्याप्तम् अस्ति। त्वया अपराधः अनुभूतः, तुमने अपराध को महसूस किया। एतत् एव पर्याप्तम् अस्ति, यह ही पर्याप्त है, यह ही काफ़ी है। तुमने अपराध को महसूस किया, यही काफ़ी है। नागरिकः अवदत्, नागरिक ने कहा, महात्मन अनुशासनहीनः तु क्रोधेन दंडनीय एव।
महात्मा अनुशासनहीन तो क्रोध के द्वारा दंडनीय, दंड देने योग्य ही है। नागरिकः अवदत्, नागरिक ने कहा, महात्मन अनुशासनहीनः तु क्रोधेन दंडनीयः एव। महात्मा अनुशासनहीन तो क्रोध के द्वारा दंड देने योग्य ही है। महात्मा अकथयत, महात्मा ने कहा, अक्रोधेन शांत्या क्षमया सहनशीलतया एव जनः विजयं लभते न तु क्रोधेन। महात्मा ने कहा, अक्रोधेन बिना क्रोध के, बिना क्रोध किए, शांतया शांति से, क्षमया क्षमा कर देने से, माफ कर देने से, सहनशीलतया सहनशीलता से एव ही जनः विजयं लभते मनुष्य पर विजय पाई जा सकती है, न तो क्रोधेन न ही क्रोध के द्वारा। महात्मा कथ्यत, महात्मा ने कहा, अक्रोधेन शांतया क्षमया सहनशीलतया एव जनः विजयं लभते न तो क्रोधेन। बिना क्रोध के, शांति से, क्षमा से, सहनशीलता से ही मनुष्य पर विजय पाई जा सकती है, न ही क्रोध से। कथ्यते अपि, कहा भी गया है, नहीं वैरेण वैराणी शमन्तिह कदाचन। वैरेण यानी शत्रुता से, वैराणी यानी शत्रु, शत्रुता से यानी अपने मन में शत्रुता का भाव रखने से हम अपने शत्रु, हम अपने दुश्मन को कदाचन कभी भी शाम्यन्तीनः कभी भी शांत नहीं कर सकते। नहीं वैरेण वैराणी शाम्यन्तिह कदाचन, शत्रुता का भाव मन में रखने से शत्रु को कभी भी शांत नहीं किया जा सकता। तो यहाँ पर हमारा पाठ समाप्त होता है। अब नेक्स्ट वीडियो तक के लिए नमस्कार।